पैर इप्लोड करता मैं एपलोड करता हूं बस्क अन्ड फिसीक्स रेलिए और आखныट रहा हूं वरी इंट्रस्टिंग है मैं आपको इसमें बताने वाला हूँ कि मेरी साइट MS Maths जो कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं वहां से आप BAC के नोर्स कैसे डाउनलोड कर सकते हैं बिल्कुल इजिली अभी हाली मैं मैंने उसको अपडेट किया है पूरा और अब हम देखते हैं उसके कुछ और साथ ही वहां से आप नोर्स को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं यह बहुत ही ज्यादा है आपके लिए So now let's start the video हुम बात करते हैं मेरी साइट से आप कैसी टाइप से डाउनलोड कर सकते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना है Chrome browser में जाने पर आपको इस टाइप का interface जो कि आप यहाँ पे देख रहे हैं वो आपको यहाँ पर मिलेगा साइट का जो home page वो मिलेगा साइट जो है वो mobile में भी आप यूज कर सकते हैं और window में भी यूज कर सकते हैं तो सबसे पहले उपर आईबर्ट यहाँ सबसे पहले आपको home tab पे जाते हैं आपको basic के सारे नोर्ट अगर आपको चाहिए तो आप यहाँ पर जो BSC आईकन है इस पे जो है यहाँ पर इस BSC आईकन पर क्लिक कर सकते हैं जिससे कि आपको सारे topics एक साथ मिल जाएगे यहाँ क्लिक करने के बाद में सारे topics जो है वो आपको एक साथ में मिल जाएगे यहाँ से आपको जो भी चाहिए जिस भी topic पर like mathematics है physics है यहाँ पर mathematics और physics के जितने भी topics है उसमें से आप किसी भी एक को select कर लें जैसे मैं यहाँ पर एक को select करता हूँ जैसे कि मैंना statistics को करेंगे तो आपको statistics के notes में जाएगे एक चीज़ बताना चाहूँगा कि यहाँ पर इंगलिश और हिंदी धौन में आप नोट्स प्रवाइड करें जाएगे यह भी एक इसका बहुत बड़ा यहाँ पर हमने अपडेट किया है जिससे कि आप पूरे notes को हिंदी और English में भी आइकन के नीचे जहीं example solution है जैसे first chapter equilibrium of body under several forces इसके example solution पर अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर click करने पर आपको इसके जो topics है वो सारे आपको यहाँ पर मिल जाएंगे अब इसके जो important question है वो सारे आप आपको मिल जाएंगे और उसी के साथ में chapter wise important question आपको मिल जाएंगे ओके फिर बात करते हैं जैसे आपको कोई भी physics का कोई एक topic select करना है जैसे मैं quantum mechanics को अगर select करता हूँ तो आप वहाँ पर quantum mechanics पर चला जाएंगे यहाँ पर दो PDF देखने को भी लेंगे एक हिंदी का और एक English का भीलेगा जो आपको चाहिए उसको आप बिल्कुल easily यहां से download कर सकते हैं इसी के साथ में आपको एक और चीज़ बताना चाहूंगा यहां पर हमने search tab को भी enable किया अब जब search tab को enable करते हैं जैसे मैं यहां पर लिखता हूँ dynamics को जैसे मैं यहां पर लिखता हूँ तो आपके सामने dynamics के जितने भी related dynamics के page है वो सारे open हो जाएंगे और dynamics आप दे related topics में आप advanced integral calculus के जितने भी सारे videos है वो एक साथ आप यहां पर देख सकते हैं और उसी के साथ में कुछ important formulas के भी question मेरी site पर अवेलेबल है तो आप वहां पर इसका use ले सकते हैं so I hope आपको यह कुछ समझ माया होगा इसे के साथ में 11-12 के जो नोट्स है और एक चीज बताना चाहूंगा मेरी बुक भी आप यहां से purchase कर सकते हैं अगर मैं मेरे product के बात करता हूँ तो इसमें मेरी बुक जो हो general mathematics के लिए e-book की आप बात कर रहे तो e-book आपके मिल जाएग जो हमारे notes हैं उसको बिल्कुल इजली यहां से आप ले सकते हैं और साथ ही अगर आपना हमारे चनल अभी तक subscribe नहीं किया है तो please do subscribe, do like and do share thanks for watching this video keep watching MS Maths एक tutorial video था जिस जो कि आपके लिए बहुत जादा helpful रहेगा ताकि कैसे हम मेरी site से जो है आप videos को download कर सकता है so thanks for watching this video keep watching MS Maths and subscribe to the channel MS Maths